आपका स्वागत है हमारी बुद्ध सीरीज के अंदर हमारे 3-4 एपिसोड आ चुके हैं सबसे पहले हमने बदाया था कि बुद्ध क्या है क्यों है कैसे है वो आप देख चुके हैं और जिन शोताओं नहीं देखा है वो हमारे एपिसोड 1,2,3 देख सकते हैं अज हमारा 4 एपिसोड आ रहा है और हमारे साथ है वही वक्ता जो धम की बात को बहुत अच्छे से बताते हैं सुधिर राजी, सुधिर राजी आपका हमारे चैनल हमारे स्टूडियो में आज के लिए बहुत बहुत आदो बात नमत कारो बहुत बहुत हैं जिक है सुधिर जी बात बताईए जहां भी तथागत गौत्वन बुद्ध के कारिकरम प्रोग्राम्स होते हैं वहां पे अधिकतर एक छोटी सी आरती बगरा बोली जाती है जिसको बोला जाता है नमो तस्य करके जो बोलते हैं वो क्या है और उसो क्यों बोला जाता है इसके बारें पता है सुरिंदर जी आपका बट बहुत धन्यवाद है इस चौथे एपिसोड में हम बताएंगे कि नमो तस्व भगवतो क्या है बेशिकर लिए आरती नहीं है आरती हिंदी में जो शब्द है आरती का उसमें हम किसी की पूजा पाठ के सामने जो थाली लेकर गुमाते हैं उसको आरती बोलते हैं या मिन्नत को आरती बोलते हैं और आरती का पाली के अंदर तो बहुत ब्रधी और बहुत अलगी शब्द है इसको आरती बोलते है रति आप जानते हैं जैसे रति का मंदर रत होना चुछती कीड़ा होती है उसी प्रिकास मगर नमो तस्य भगवतो एक वो लाइन है जो कोई भी धम का कारिकरम या धम की कोई भी सभा आगar आरह होती है वहाँ नमो भीक्चु है या धम की बात होगी दूसरी वार फिर तत्यम भी तीसरी वार नमो का मतलब है नम्र होना जुकना इसे नमककार यानि नमशकार भी बना हुआ है नमकको भी बना हुआ है नम्ती भी बना हुआ है ये नम्ती जो शब्द है इसका मतलब है जुकाव होना जुकना नम्र होना तस्य का मतलब है वह यान भगवान बोलते हैं क्योंकि उन्होंने जीते-जी सारे दुखण किया इसलिए भगण करने वाले को भगवा या बगवान या भगवातो भिर से मिलके बना हुआ है एक अर और एक हाथ अर जो बोलते हैं पाली भासा में जो आपने देखा होगा ना धमचक्र जो देखा होगा धमचक्र में जो कडिया होती है बीच में उसको बुद्ध ने बारे कडियों का एक नियम बनाया था जिसको यह बताया था जो देखाता हूं जब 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 ज जीवन चक्र बोलते हैं, जितने भी आप साहित्य में देखेंगे भव चक्र तो यही पर्टते समुद्पात की बारे कडिया हैं, तो अरुम कडियों को बोलते हैं, और हत्माने होता है हंत करना, या उनको खतम करना, या भगन करना, या नष्ट करना, तो उन्होंने अपने ज सम्मा माने होता है, बुलकुल ठीक, और बढ़िया एक सार सम्मा सम बुद्ध से, यानि कि ऐसे बोधी प्राप्त करने वाले व्यक्ति के लिए नमशकार करते हैं, तो उनकी क्वालिटी को, उस व्यक्ति क्वालिटी को बुद्ध के नाम से जाती हैं, नमशकार करते हैं एक सुधी राजी जो धम की बात को बहुत अच्छे से बताते हैं, अगर आपका भी कोई कोई कोश्यन है तथागत गौतम बुद्ध को लेकर और आप भी जानना चाहते हैं उनके बारे में, तो आप हमारी डेस्क्रिप्शन बॉक्स में या हमें कमेंट बॉक्स में लेकर बताए क्योंकि धम ही है जो सबसे पीछे रह गया है जबकि देशों विदेशों में सब जगे बहुत आगे हैं लेकिन भारत देश के अंदर ही सबसे पीछे रह गया है हमारी चैनल से बात करने के लिए आपका बहुत सादुबाद धन्यवाद